गाइस बेलकम टू माई यूटूब चैनल का आज इस वीडियो में हम देखेंगे जैसंकर प्रसाद जी का जीवन पर्चे सिर्फ आपको ये पाँच पॉइंट तैयार कर ले तो तब जिंदिगी भर जीवन पर्चे को जैसंकर प्रसाद के नहीं भूल सकते हो ठीक है क्या क्य तैयार करना सबसे पहले हम बात करेंगे इस वीडियो में कि एक ही जीवन पर्चे को दो छात्र हल करते हैं ठीक है लेकिन उनके नमबर अलग-अलग क्यों मिलते हैं जैसे एक नार्मल इस्टूडेंट बिना वेडियो देखे अगर वो जीवन पर्चे को हल करता है तो आपक इनके कि एक रचनाओ का उलेक करने का तो पूरा का पूरा आपको पांच नमबर कैसे लाना है ये वीडियो में देखेंगे ठीक है एक नार्मल इस्टूडेंट जब जीवन पर्चे को साल्ब करता है तो उसे तीन नमबर मिलते है तो निबंद और जीवन पर्चे इसी आपको पांच पॉइंट तयार करty ना ये 5 पर्चे आ पताए कीशेट जीवन पर्चे जिन्दिगी भर माने का तो कह सबसे पहले इनके जै-संकर प्रसाथ काम जीवन पर्चे किसका लेक आदे सप्रहिन और आदिमक है इनका जो जयम हुआता वो माना जाता है 1889 कोई 90 मानता है कोई 89 मानता है तो आप कोई भी लिखकर आओगे वो सही रहेगा ठीक है इस भी में अब जन्म तो हमने लिख दिया अब इस्थान लिख रहा है कि यह नि कहां पर हुआ था यह इनका जन्म जो हुआ था वो 801 वारारसी में हुआ था तो हम 801 लिखकर वारारसी लिख देंगे यह हमारी कौन सी टॉपिक हो गई दूसरी टॉपिक ठीक है और तीसरा आपको क्या करना इनकी माता पिता का नाम अगर माता पिता का नाम मिल जाता है तो सही है नहीं मिलता तो कोई बात ने इनकी जो माता का नाम था वो मुन्नी देवी था तथा पिता जी का नाम देवी परसाथ था ठीक है तो ये चीज़ अगर है आपके पास तो इसे लिख दो अगर क्योल पिता का नाम लिख दो देभी प्रसार ठीक है यह जो गया अब आपको चौथा टापिक क्या याद करना इनकी कुछ प्रमुख रचनाओं के नाव ठीक है तो प्रमुख रचना है आप क्या लिख सकतो जैसे इनके प्रमुख रचना है काम यानी लहर जहर्णा ठीक तक हम यहाँ पर लिख देते हैं काम यानी लहर जहर्णा तितलि आशु इत्यादिन की क्या है प्रमुख रचना है ठीक है यह गई आपको लास्ट क्या लिखना इनकी मृत्तिव लिखनी है इनकी मृत्तिव यानि यह कब स्वर्ग सिधार गए थे तो देखो बहुत ही अलब काल में सन 1937 इस भी में यही पांच टॉपिक आपको याद करना और इसी पांचो टॉपिक पे जीवन परचय आपको लिखना है देखिया तो इसको जीवन परचय को देखो इस तरह से लिखना है आपको बूरिक जामे कैसे सबसे पहले आपको डाला प्रसुनत्तर संख्या 26 का कर तीक है अब दिखो यहां पर आपको जैसंकर परशाधिन की टाइटेल दाल दनी है अब यहां से जीवन परचय इस तरह से ब्लैक से लिखना हाइलाइटेड के लिए अगर जीवन परचय सही सही याद है तब ब्लैक से लिखो कर नहीं याद है अंदाजे मारना चाहते हो तो आप ब्लू से लिखो ठीक है इस भी में हुआ था इनकी पिता का नाम देवी प्रसाध था आप यह जानते हो यहां पर ब देखा के जाए कभी है उनकी प्रस्तिती सेम रही है उन्होंने घर पर इस्टेडी किया हुआ है और हरें चीज उनकी संघर सिल रही है किन्तु बाद में इन्हें अत्याधी कठनाईयों का सामना करना पड़ा इनका जीवन बड़ा ही संघर ससील था नेश्ट देखते हैं प तो आप इनकी रचना लिख सकते हैं कि कव लांच की गई तेक है लहर क्या है और इसको कब प्रकासित क्या गया इसके प्रडाम क्या थोड़ी से आप डिटेल्स लिखोगे तो पूरी की पूरी आपको वो डिक्जाम में पांच नंबर मिलेगा तो गैस आज इस वीडियों बसे इतना है विएक ने इस्टी वीडियों तब तक के लिए धन्यवाद